तो यार अगर आपका बज़ेड बीसजार है, बीसजार के बज़ेड में आप एक लॉंग बैटरी लाफ देख रहे हैं, अच्छी डिस्प्ले अच्छा डिजाइन उसके साथ साथ परी अगर आप हाड कोर गिमिंग करना जाते हो, मल्टी डास्किंग करना जाते हो, 4K में वी आपका बहुत-बहुत सब्सक्राइब वीडियो को करते हैं, इंस्ताग्राम पर कलो फॉल्व यार, लिंक तो वगर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा, उसको चावडू करना अगर फॉलू करना जाते हो, तो कर जकते हो, अब भी स्टार्ट करते ह हम नमबर फाब, तो यार, नमबर फाब की बात करो, नमबर फाब पर यार, मैंने रखा, रटेमी नोट नाइन प्रो मैक्स, अगर इस स्मार्टफून की बात करो, सबसे पहले इसके प्राइस की बात करके, आपको 16,000 के बज़र में ये स्मार्टफून देखने को मिल जाग बात कुरूँ मैं camera के आपको और camera सेर्ड मिल जाता है जिसपे आप 4K video recording कर सकते हो 30 fps पर selfie आपको 32 में अबक से इस एल फी मिल जाती है जिसपे आप 1080p पर record कर सकोंगे 4K option आपको front camera में नहीं मिलता है battery की बातों को फाफ जरु तूजरा में जाती है अगर आपने जाना है तो Redmi Note 9 Pro आपके लिए बैस दिल हो सकता है अगर आप Redmi लवरो भी अभी बात करते हैं इसके मेन स्पैसिफिकेशन की डिस्प्ले की बात करूँ आपको 6.67 इच आई पैस एलसे देखनी को मिल जाती है पर सासर की बात करूँ आपको स्फ्ट्राइब गदान साइवन टोरीजी देखने को मिल जाता स्टोरेग्वा तो को 6GB रम जाती प्लस इस्टी फोर जी बी स्टोरेज मैंने आपको पहले भी बता दिया स्थी फोर जी भी बी मिल जागा वां टोर्टी एट जी बी मिल जागा तो बाइड जो भी मतलब विर प्रपीड करना हूं यार में आपको बता दिया रड़ी में नोट 9 प्रो मैक्स के प्लस इसके कलर वगर आप बहुत मुझे बहुत प्यारी लगते हैं ठीक है तो यह लिंक इसका मैंने प्रवाइड किया हुआ नमबो 4 पर मैंने रख्या पोको M2 अगरिस स्मार्टफोन की बात करूं आपको 17000 से लेके 18000 के बजड में यह स्मार्टफून भी देखनी को मिल जागा इस फोन की बात करूं सबसे पहले यह तीन वेड में देखने को में आप देख लेना अगर आपने 4Gb के और जाना आप जा सकते हो इसमें आपको IPS LCD देखने को मिल जाते है जो कि Gorilla Glass 5 के साथ आती है Snapdragon 720G देखने को मिल जाते है जो कि 8-9-minute technology के साथ बेश जा तो भी अगर आपने गेमिंग भारा भी करने है आप smoothly कर सोगो कि कोड कैमरा से आड़ मिल जाता 4K वीड रिकॉर्डिंग कर सकते हो 30fps पर प्लस आपको 16 में आपक से सैल्फी मिल जाती है जो कि 1080p पर रिकॉर्ड करती है 4K option आपको फ्रंट में नहीं मिलता 5000 mh की बैंटरी मिल जाती प्लस ग्लास बैक एंड प्लास्टिक फ्रेम के साथ आपको देखने को मिलता है इसके में स्पैसिफिकेशन की बात कर लेते हैं आपको पता चल जाएगा तो पोको एंटू प्रो के में स्पैसिफिकेशन की बात करूं पहले डिस्प्ले की बात करूं आपको 6.67 डिस्प्ले की बात करूं, आपको 6GB RAM मिल जादी, प्लस 128GB storage, बैंटरी की बातों को 5000 डामेच की बैंटरी मिल जादी, प्लस 33W का फाचा, जर कैमरे की बात करूं, आपको 48 में आप अक्सल के साथ कौर कामरा मिल जाता, प्लस में आपको कहना चाता हूं, अगर आप हाड कोर गेमिंग करना जाते हो, गेमिंग के लिए स्मार्टफून ले रहे हो, अगर आपका पजड़ 16,000, 17,000, 18,000, अगर आपका पजड़ है, तो भई अगर आपने Poco M2 Pro की और भी जाना है, तो मैं आपको कहना जाता हूं, आपने 6GB RAM की और जाना है, 4GB की और मत जाना, अगर आपका जो गेमिंग एक्स्पेरेंस है, वो सही नहीं होगा, 6GB RAM आपके लिए परफेक्ट डील हो सकती है, अब भी आगे बात करते हैं, नहीं जाना, Samsung Galaxy M31S के और भीकज आपका गेमिंग एक्स्पेरेंस तना अचाहा नहीं होने वाला, भीकज इसमें आपको परसाइस सर इतना तगड़ा नहीं मिलता, लेकिन भी अगर आपने डेली में यूजिज करना, आपको एक डिस्प्ले अची चाहिए, उसके साथ साथ 4K option चाहिए, front camera भी और back camera भी अगर आप अची selfie लेना चाहते हो, अची photos लेना चाहते हो, आपके लिए perfect deal हो सकता है, Samsung Galaxy M31S आप जा सकते हो, normally and easily जा सकते हो, बहुत जाता सही है, इसका design जो है, जा colors बगारा है, वो भी बहुत लुक मतलब कहने का, वो बहुत सही मिल जाते है अभी बात करते हैं, इसके main specification की, तो यह display की बातों को 6.5 inch Super AMOLED display मिल जाते है, processor की बातों को Xnox 960 11 देखने हो मिलता है, तो मैं आपको कहाना चाहते हो, Samsung के phone अगर आप 11,000 से लेके 20,000 के प्रेड में लेते हो ना, तो सभी में आपको processor सेम ही देखने को मिलेगा, Xnox 960 11 ही सभ में देखने को मिलेगा, ठीक है, तो प्रसाइसर को देखके, अगर आपने Samsung का phone लेना है, चाहिए आप 10,000 के ले लो, चाहिए आप 20,000 के ले लो, आपको same ही चीज मिलने वाली है, storage की बातों को 6 GB RAM मिल जादी, प्लस 128 GB storage, प्लस आप expendable भी कर सकते हो, बैटरी की बात करो, आ अपको और camera setup मिल जाता है, 64 MP, प्लस 12 MP, प्लस 2 MP, प्लस 2 MP, प्लस 2 MP, अपको 32 MP, मिल जाती, प्राइस की बात करो, पहले इसका प्राज आपको ठाहराँ पांचो देखने को मिलता था, लेकिन अब भी इसका प्राज आपको ठाहराँ जार में मिलेगा, और अगर आपके लिंक मैंने प्रवाइड किया हूँ है, आगे बात कहते है, नमबर नबर नबटो की बात करूई है, नमबर टूपर मैंने रख़ाया, पोको X3, अगर इस स्मार्फोन की बात करो आपको, आपको 16000 के बज़र में ये स्मार्फोन देखने को मिल जाता है, और ऑपको पूरा सच में बहुत मैंटर करती है पुरसा सरगी बात को आपको स्नापड़कन 732G देखने को मिल जाता है जो की एट नैनोमिटर टेकनलोजी के साथ बेस्ट है वो भी बहुत अगरा भी अगर आप हार्ड को गीमिंग करना जाते हो ये फून आपके लिए पोफेक्ट डील हो सकता ह बात करों आपको देखने को मिलेगा एंड श्क्राटो डाम अपका एक दिन नहीं करते हैं वाली अगर आप गीमिंग करते हूं और यूजी नहीं करना है तो भाई आपके दो दिन निकाल लगी इसके में बाट कर लेता है आपको पता ठालेगा ठीका डिस्पलेज की बात कर बत करूँ आपको स्नेपड्राइगन सेवं थरी है तेखने को मिल जाता है स्टोरीज की बात करूँ आपको सिक्स फाउंड थेखने को मिलते हैं तो यार एक वे दो इपको ठाहरां के बजर में मिल जाएगा एक अब को सौरा हजार के बजर में मिल जाएगा एक उससे ऊपर नीचे हो सकता है तो आप चाकूर कर लेना अगर आपने जाना पोको एकसरी के और ये स्मार्टफुन भी आपके लिए बेस्ट ठील हो सकता है तो यह आपको बता दिय कर नहीं करने हैं आपके लिए परफैक्ट 11 की बात करते हैं नमब ट्रीन पर मैंने रखा है रियली सैवन प्रो अगर इस С्मार्ट्फुन की बात करूओ सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइस की तो ये प्रेंग आपको इनिस जार के बजड में देखने को मिल जाता ठीक ह इसका design जा look of regard आप बहुत प्यारे देखने को मिलते हैं उसके साथ या यह दो वेरिड में देखने को मिल जाता है ठीक है आपको super amoled display देखने को मिल जाते हैं जो की gorilla glass की protection के साथ देखने को मिलती है तो यार इसका design और look of regard सच में बहुत प्यारे हैं उपर से like realme का प्रेंड ट्रस्टेड ब्रेंड टॉप ब्रेंड में से आता है एंड यह बजट फ्रेंडली फूर बनाते हैं अगर आपका बजट आठ जार भी है न उस प्राइज में भी आपको एक अच्छा design अच्छा डिस्प्ले विगर आपको प्रवाइड कर देता है realme तो भाई अगर आपने आपको सिक्सपेंड फॉर इंच्छ शूपर अमुलेड डिस्प्ले मिल जाती है पूर्साइसर की बात करूं आपको स्नेप्लाइज जी देखने को मिल जाता है जो की एट नैनोमेटर टेकनोलोजी के साथ बेज जा है स्टोरेज की बातों को 6GB RAM मिल जाती है प्लस 1.1 GB storage प् कामेरे की बात करूं आपको 4500 ड्मेज की बैंटरी मेंटरी में जाती है प्लस 2 सेल्फी की बात करूं इसका प्राइज आपको 19,000 के बज़र में देखने को मिल जाएगा तो यह मैं आपको बता दिया रियल मी 7 प्रो के अभी बात करते हैं कि इन में से बैस्ट कॉंस है तो अच्छी डिस्प्ले चाहिए उसके साथ साथ आपको long battery laugh चाहिए तो आपके लिए perfect deal होजकता है Poco X3 उसके बाद हम बात करें भी अगर आपको long battery laugh चाहिए non channel smartphone चाहिए 4K video recording का option चाहिए अच्छी display चाहिए अच्छी डिस्प्ले चाहिए तो आपको जा सकते हो Samsung Galaxy M31S के और वो फून भी आपके लिए perfect deal होजकता है और अगर आपका budget 19,000 है जब 20,000 है इस price range में भी आप जा सकते हो realme 7 pro के और अगर आपको redmi का फून पसंद आता है तो आपको smartphone के और भी जा सकते हो वो भी आपके one ass है तो आप दिम्री मेरी वीडियो यही पर हो जाती है या whe अगरका पर ऊचना तक्री जिए चूद करेंक दोस्तेश करके दोना तो वी को विटी में तो मिल के झाल झाल